नमस्ते दोस्तों, मैं हूं संपा। आज का इस वीडियो में एक खूबसूरत सा बाजू का डिज़ाइन बना के दिखाऊंगी। तो चलिए, बाजू का जो लंबाई है यहाँ पे मैं सात इंच लिया है, चौड़ाई जो है नौ इंच लिया है और ऊपर से जो है वो मैं तीन इंच कट किया है, चार इंच रेडी रखा है। तो अब आप देखिए, पैटर्न बनाने के लिए मैं ऊपर से दो इंच का एक निशान कर लिया है। तो साइड से देखिए मैं सवा इंच का निशान किया है और वो लाइन को मैं पहले मिला लेने का। और अब देखिए नीचे मैं सीधा एक बार लाइन कर लूँगी। तो अभी देखिए फ्रेंड्स, नीचे जो है वो हाफ इंच पे मार्क करना है एकदम मोरी पे। तो आप जो मेन जो पान का शेप डालूंगी इस तरीके से आप डालेंगे तो बड़े आसानी से ये शेप बन के तैयार हो जाएगा। तो आप चाहिए ये पान शेप को छोटा बड़ा आपका मर्जी के मुताबिक आप कर सकते हैं। तो इसे हम काट कर लेते हैं। अब देखिए बहुत ही अच्छा से ये शेप बन के रेडी हो गया है। अभी फ्रेंड्स मेन फैब्रिक जो है वो लेने का है। मेन फैब्रिक को सीधा बाजू रखने का और सीधे बाजू के ऊपर अस्तर को उल्टा करके हमें रखना है। तो अभी देखिए हमें क्या करना है, किनारे से पाव इंच रखते हुए इसे स्टिच करके लेना है। एक किनारे से सिलना स्टार्ट करेंगे और दूसरी दूसरी किनारे पे आके ख़त्म होगा। तो पहले पिन लगा लेने का। और अब देखिए फ्रेंड्स, पाव इंच रखते हुए इसे मैं स्टिच करना शुरू किया। थोड़ा सा ध्यान से इसे सिलना होगा। अभी जो है फ्रेंड्स, जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे हमें छांट करके लेना होगा। अब जो है एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा जो मतलब कपड़ा है इसे तो छांट लिया है। इसके बाद जो है मैं कहीं कहीं जगह थोड़ा थोड़ा कट मार के लेती हूँ। आप इसे दाब सिलाई देकर भी पलट सकते हैं या तो प्रेस की मदद से यहाँ पे अच्छा से करके ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे प्रेस करके लिया है और बहुत ही आसान तरीके से ये बैठ गया है। अब देखिए प्रेस करके हो गया है मेरा। अब जो पीछे बाजू घुमाकर ये से बाकी का जो सिलाई बचा था ये सिलाई डाल देने का और फिर एक्स्ट्रा फैब्रिक को छांट देने का।
अब आप देखिए फ्रेंड्स, हम लेस लगाएंगे, लेकिन लेस जो है इसे लगाने का बहुत ही दिक्कत होता है, क्योंकि कोई भी आड़ा टेढ़ा डिजाइन पर सीधा लेस लगाने में बहुत ही दिक्कत होता है। तो इस वक्त हम क्या करें, तो देखिए मैं किस तरीके से लेस को ये किया है। पहले सबसे पहले मैं सुई का जो धागा रहता है वो धागा को पहले निकाल लेने का, और देखिए मशीन में चला चला रही हूँ और पीछे लेस जो है उसे मैं दबा के रखा। तो इसमें क्या हुआ है, लेस जो है वो पूरा देखिए बैंड हो गया है। तो अब आप कोई भी आड़ा टेढ़ा डिजाइन पे मतलब बड़े आसानी से आप इस लेस को लगा सकते हैं। ये बहुत ही आसान तरीका है फ्रेंड्स, ये लेस लगाने का मतलब बहुत ही बहुत ही अच्छा जो है ये तरीका है। आप इस तरीके से लगा सकते हैं कोई भी गले का डिज़ाइन पे। देखिए ये कैसे भी घुमाएंगे तो ये घूम जाता है। तो कॉर्नर पे थोड़ा सा ध्यान से करना है, एक चूर्ण डाल देना है सेंटर पे। तो लेस लगा के रेडी हो गया है। अभी देखिए सेंटर में जो लटकन है वो मैं लगाऊंगी। यहाँ पे लटकन बनाने के लिए सवा एक इंच का मैंने एक कपड़ा कट किया है, दो कपड़ा कट किया है। तो पहले मैं एकदम बारीक सा जो डोरी है वो मैं बनाऊंगी। तो रेडीमेड डोरी का इस्तेमाल मैं यहाँ पे नहीं करूँगी, क्योंकि मुझे लगता है कि इस जगह पे रेडीमेड डोरी से अच्छा खुद बनाएगा तो ये डोरी दिखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो देखिए अंदर सुई डाल के मैं डोरी बना के लेती हूँ, बहुत ही पतला सा। यहाँ पे मुझे दो डोरी बनाना है और इसका लंबाई जो है वो मैं सात इंच का करके लिया है, सेवन इंच, और चौड़ाई जो है वो सवा इंच पे लिया है। आप आपने लंबाई के हिसाब से करना है आपको, जितना लंबाई आप रखना चाहते हैं। और अब देखिए नीचे का जो लटकन बनाने का है वो ढाई ढाई इंच का मैंने दो टुकड़ा कट किया है। और अब देखिए सेंटर पे वो डोरी डालकर इसे सील देने का। तो इस तरीके से हमें दो लटकन को रेडी करना है।
तो फ्रेंड्स ये जो लटकन है आप जो है नीचे भी लगा के मतलब सेंटर पे लगा के पहले ले सकते थे, तो मैं यहाँ पे पहले लगा के नहीं लिया। देखिए मैं इस तरीके से अभी मोड़ के लिया है बीच में। देखिए ये जो फ्लावर जो रेडी हुआ है, जो पेटल्स, ये पेटल्स दिखने में ज़्यादा सुंदर लगता है अगर आप ये डोरी बाद में बनाएंगे तो। पहले भी लग सकता है, पहले भी हो सकता है, लेकिन मैंने यहाँ पे इस तरीके से बनाया है। तो थोड़ा सा सील देने का सेंटर में मोड़ के दोनों पेटल को एक, एक समान किया है मैंने। तो देखिए पेटल्स बहुत ही अच्छे से बन चुका है। और अब मैं ये बटन्स पहले से बना के रेडी करके रखा था और अभी देखिए सेंटर में जो है वो थोड़ा सा कस के इसे धागा के मदद से मतलब इसको अटैच करके लेने का, पीछे और आगे थोड़ा सा अच्छा से लेने का है ताकि ये पहनने में लूज ना हो जाए और जब टाइट पड़ेगा खुल ना जाए, तो इसीलिए बहुत ही अच्छा से इसे टाइट करके सेंटर पे अटैच करना है। तो अब देखिए ये जो बना था लटकन, तो इसे मैंने अभी अटैच करूँगी और इसके बाद बटन्स जो है वो भी अटैच कर लूँगी। तो अभी मेरा जो है बाजू बिल्कुल रेडी हो गया है। आशा करती हूँ मेरा समझाने का तरीका आप सभी को पसंद आया होगा।